इस वीडियो में ये बताने जा रहा हूँ कि अगर आपके Google Chrome browser में कोई भी पासवर्ड सेव है, किसी भी पर्टिकुलर वेबसाइट में या आईडीज़ में अगर आपके कोई पासवर्ड सेव हैं और उन्हें आप पता लगाना चाहते हैं तो आप कैसे पता लगाएँगे? और उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको Google Chrome browser खोलना है। Google Chrome browser खोलते के साथ ही आपको ये थ्री डॉट्स दिख जाएँगे राइट हैंड साइड में। इसमें क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के साथ आपका जो ईमेल आईडी कॉन्फ़िगर्ड है इसमें ये दिख जाएगा आपको। और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है पासवर्ड का। जैसे ही आप इस पासवर्ड में क्लिक करेंगे तो आपके ब्राउज़र में जितने भी सेव्ड पासवर्ड हैं जिस भी आईडी के लिए हैं, जैसा आप देख सकते हैं एबीपी लाइव के लिए है, एंटीवायरस के लिए है, और कितनी भी वेबसाइट्स जो आपने सेव कर रखी हैं, जो भी आपके आपके पासवर्ड सेव होंगे यहाँ सब दिख जाएँगे। ये लिस्ट ऑफ पासवर्ड्स हैं जो मेरे इस ब्राउज़र में सेव हैं। अब आपको क्या करना है, अब आप जैसे ही इसमें क्लिक करते हैं शो पासवर्ड में, शो पासवर्ड से क्लिक करते ही आपके कंप्यूटर का पासवर्ड मांगेगा। ये आप देख सकते हैं आपका पासवर्ड शो कर गया है। इसे आप दोबारा हाइड भी कर सकते हैं। ये मेथड है जिससे आप अपने ब्राउज़र में से पासवर्ड रिट्रीव कर सकते हैं जो ऑलरेडी सेव्ड है। और अगर आप इसको सपोज आपने कोई पासवर्ड चेंज किया है और आप इसमें चेंज करना चाहते हैं तो एडिट पासवर्ड में आके इसका पासवर्ड आप चेंज कर सकते हैं। तो ये था मेथड अपने ब्राउज़र में सेव्ड पासवर्ड को रिट्रीव करने का या फिर चेंज करने का। ऐसे ही और वीडियोस जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.